नमस्कार, आप देख रहे हैं Challenge News, मैं नरेश शर्मा और खास खबर आ रही है तालिबान से। तालिबान अपनी बात पर मुकर गया है। जी हां, तालिबान कश्मीर में दखल देगा। उनके प्रवक्ता ने कहा है कि कश्मीर क्या भारत या किसी भी देश में मुस्लिमों के लिए आवाज़ उठाने का हमें हक है। तालिबान ने अफगानिस्तान में अपनी सरकार के ऐलान से पहले रंग दिखाना शुरू कर दिया है। भारत के साथ अच्छे रिश्ते रखने की बात करने वाले तालिबान के प्रवक्ता सुहेल शाहीन ने गुरुवार शाम एक इंटरव्यू में कहा कि तालिबान को कश्मीर समेत पूरी दुनिया के मुसलमानों की आवाज़ उठाने का हक है। शाहीन ने कहा कि मुस्लिम हमारे अपने लोग हैं, हमारे नागरिक हैं और कानून के तहत उन्हें बराबरी का अधिकार है। पहले तालिबान ने कहा था कश्मीर द्विपक्षीय मामला है। शाहीन से पहले तालिबानी नेताओं ने कहा था कि कश्मीर द्विपक्षीय और अंदरूनी मामला है। भारत के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा था कि भारत का लक्ष्य ये निश्चित करना है कि अफगानिस्तान की ज़मीन का इस्तेमाल किसी भी तरह की आतंकी गतिविधि के लिए ना हो, लेकिन भारत के तालिबान को समर्थन देने के बाद तुरंत बाद ही तालिबान अपनी बात से मुकर गया। अलकायदा ने कहा कि कश्मीर को इस्लाम के दुश्मनों से आज़ाद कराओ। आतंकी संगठन अलकायदा ने अफगानिस्तान में जीत के लिए तालिबान को बधाई दी थी। अलकायदा ने इस बधाई संदेश में इस्लाम के दुश्मनों से कश्मीर और दूसरी इस्लामी ज़मीनों को आज़ाद कराने की बात कही थी। अलकायदा ने फ़िलिस्तीन, लेवेंट, सोमालिया और यमन जैसे क्षेत्रों की आज़ादी की अपील की थी। अफगानिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री बोले, अफगानी नहीं चाहते कि कश्मीर मुद्दा यहाँ आए। अफगानिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री और हिज्ब ए इस्लामी गुलबुद्दीन पार्टी के नेता गुलबुद्दीन हिकमतयार भी तालिबान से चर्चा कर रहे हैं। हिकमतयार ने एक टीवी चैनल को दिए इंटरव्यू में कहा कि तालिबान को अफगानिस्तान की ज़मीन का इस्तेमाल किसी और देश के खिलाफ नहीं होने देना के वायदे पर टिकना चाहिए। हिकमतवार ने हिकमतवार के मुताबिक अफगानिस्तान के लोग नहीं चाहते कि कश्मीर विवाद, भारत चीन सीमा विवाद और तिब्बत जैसे मुद्दे अफगानिस्तान पहुँचें। और ये थी खास खबर। नई और ताज़ा खबरों के लिए जुड़े रहिए Challenge News के साथ। नमस्कार।